वेलकम फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल indian kanoon in hindi में। तो आज हम बात करेंगे कि कोर्ट केस के jitne ke upay क्या हैं। दोस्तों, वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको पसंद आती है तो आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप कर लीजिए ताकि आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो आज हम बात करेंगे कि कोर्ट केस jitne ke upay क्या हैं। कोर्ट केस हारने के बहुत से कारण होते हैं। लोगों को ये पता नहीं होता कि हमें क्या करना चाहिए। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि कोर्ट केस में अधिक समय लगने का क्या कारण है। अगर आप कोर्ट केस जीतना चाहते हैं तो आपको किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। जब भी दो पार्टीज़ के बीच केस फाइल होता है, चाहे वो संपत्ति का हो, चाहे कोई पारिवारिक विवाद हो या फिर कोई भी विवाद हो, तो ऐसे में व्यक्ति को खुद की जिम्मेदारी और खुद की जागरूकता होनी चाहिए। अगर व्यक्ति केस को लेकर जागरूक है तो केस को ज़्यादा नहीं खींचा जा सकता। विपक्षी पार्टी अगर दस्तावेज को लेकर कोई डेट्स ले रहे हैं तो आपको वहाँ पर एक्टिव रहना है। अगर आपका पारिवारिक विवाद है, संपत्ति का विवाद है, तब आप सिविल वकील का चुनाव करें। अगर आपका क्रिमिनल केस है तब आप क्रिमिनल एक्सपर्ट को ही अपना केस दें। अगर आप कोर्ट केस में एक्टिव रहते हैं तो आपके केस का निपटारा जल्दी से किया जाता है। अगर आप अपने केस में इन सब बातों का ध्यान रखते हैं तब आपको कोर्ट केस जीतने से कोई भी नहीं रोक सकता। तो आई होप दोस्तों आपको इस वीडियो में दी गई जानकारी पसंद आई होगी। तो ऐसे ही कानून से संबंधित जानकारियाँ पाने के लिए आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।